तो बात करेंगे ये कि तीन साल तीन साल से ज़्यादा हम लोग वेट कर रहे थे और वो सारा मेहनत दस मिनट के टाइपिंग टेस्ट में ख़त्म हो गया। और मुझे ऐसा नहीं लगता कि मुझे कोई नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल पाएगी, क्योंकि एकदम प्रैक्टिकल सी बातें हैं। नॉन टाइपिंग के लिए आ, उतना स्कोर नहीं है, क्योंकि मैंने RRB इलाहाबाद जोन से अप्लाई किया हुआ था और वहाँ का कट ऑफ तो आप सब जानते ही होंगे, तो उतना स्कोर नहीं है जिससे कि एक नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल पाए। तो फाइनली RRB NTPC ख़त्म हो चुका है और उम्मीदें भी ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि एक अच्छा खासा टाइम देने के बाद हाथ में कुछ नहीं मिल पाया।
RRB NTPC परीक्षा 2022 अब भी जो आप लोगों ने ये लड़के का वीडियो दिखा है, यही ntpc का स्टूडेंट है। इन्होंने क्या किया है, टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट देखे ही बिना ये हार मान बैठे हैं। इनका कहना है कि टाइपिंग टेस्ट बिना देखे मेरे मन की आवाज़ बोल रही है कि मैं यहाँ पे क्लियर नहीं कर पाऊँगा, और इन्होंने टाइपिंग की रेस्पॉन्स शीट देखे ही बिना ही इन्होंने बोल दिया कि मैं अब ntpc का मेरा ये जो दौर था, जो तीन साल की मेहनत थी, वो ख़राब हो चुकी है, ऐसा इनका द्वारा बोला गया है। और हाँ दोस्तों, बहुत दुख होता है जब आप लोगों का यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट ख़राब चला जाता है और आप लोगों का C B T one, C B T two का ये और इतना अच्छा सफ़र करने के बाद में लगभग लगभग जब अंतिम पड़ाव के ऊपर जब कुछ हो जाता है ना, तो दिल से बुरा लगता है और है ना, दिल से बुरा लगता है और दिमाग भी ख़राब रहता है। पर मैं आज का ये वीडियो उन सभी भाइयों के लिए है जो भी है, इनके जो ये वाला स्टूडेंट है, इनके जी इन्होंने जो गलती की है टाइपिंग टेस्ट में, इनका यहाँ पे जो टाइपिंग टेस्ट था, इनका था यहाँ पर, इनका था आप लोगों का सेकंड शिफ्ट में इनका टाइपिंग टेस्ट था। इन्होंने जो गलती की है, हमें आने वाले एग्जाम में कभी भी ये गलती नहीं दोहरानी चाहिए। और आखिरकार ये क्यों बोल रहे हैं कि दस मिनट, आखिरकार इन्हें क्यों बोलना पड़ रहा है कि आप लोगों का यहाँ पे तीन साल की मेहनत इनकी दस मिनट में ख़राब हो चुकी है, ऐसा बोल रहे हैं ये। आइए एक बार देख लेते हैं आप लोगों को, और इनसे कुछ ना कुछ तो आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर सीखने को मिलेगा। और इस वीडियो का पर्पज़ क्या है अभी आप लोगों को पता लग जाएगा जब ये वीडियो आप सब लोग यहाँ पे देख के समाप्त करोगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। RRB NTPC परीक्षा टाइपिंग टेस्ट में फेल होने का दावा, ये लड़का रिजल्ट देखे बिना ही हार मान बेटा, तीन साल की मेहनत खराब। और अब आपको क्या करना है, इस वीडियो के बाद में हो सके तो इनको अच्छे कमेंट करना है और सपोर्ट करना है ताकि इनका मनोबल बढ़ सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहले थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं ताकि इनसे क्या सीखने को मिल रहा है हमें। तो टाइपिंग टेस्ट दोस्तों ना, टाइपिंग टेस्ट सबों ने दिया होगा, और इनका मैं इनका जो वीडियो का लिंक है, वीडियो का लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग वहां से देख लेना। फुल वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा। यहाँ से जो आप लोगों को समझना है वो मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों ये जो आप लोगों का स्टूडेंट देख रहे हो ना, ये वही स्टूडेंट है जिन्होंने यहाँ पे आप ही आपके आप में से कोई ये एक स्टूडेंट है, इन्होंने सी बी टी वन दिया, सी बी टी टू दिया, और उसके बाद में इन्होंने टाइपिंग टेस्ट दिया और सभी लेवल के अंदर क्वालिफाई है ये। आप लोग यहाँ पे इन्होंने वीडियो भी बना रही है, मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों ही वीडियो का लिंक दे दूंगा, मैंने काफ़ी अच्छी तरीके से देखी है। आइए एंड इन्होंने क्या किया गया है, आप लोगों को पता है हमारा चार शिफ्ट के अंतर्गत पेपर हुआ। चार शिफ्ट के अंदर पहला पेपर हुआ फर्स्ट शिफ्ट और आप लोगों का सेकंड शिफ्ट, थर्ड शिफ्ट और ये फोर्थ शिफ्ट। ये चार शिफ्ट को के अंतर्गत पेपर हुआ। जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हुआ था, आप भी जानते हो मैं भी जानता हूँ, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं खराब करेंगे। यहाँ पे फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर है वो कैंसिल कर दिया गया था। उसमें जो प्रॉब्लम आई थी, जो टेक्निकल रीजन आई थी, ड्यू टू टेक्निकल रीजन आई थी, वो थी यहाँ पे रीटाइप को ऑप्शन को लेके वो रीटाइप नहीं हो रहा था वो टाइपिंग देने के बाद में, तो उसकी वजह से इसको कैंसिल कर दी गया फर्स्ट शिफ्ट को। और ऐसे में जो ये स्टूडेंट है, ये वाला जो स्टूडेंट है, जो ऊपर यहाँ ऊपर वाला जो स्टूडेंट है ना, ये एरो लगा के दिखा रहा हूँ, ये इसी स्टूडेंट का सेकंड शिफ्ट में एग्जाम था। और आप लोग ये वीडियो देख रहे होंगे, इस वीडियो में इस, इस वीडियो को जो देख रहे होंगे उसका भी सेकंड शिफ्ट में एग्जाम होगा। इनका जब सेकंड शिफ्ट में एग्जाम था ना, जब फर्स्ट शिफ्ट कैंसिल हुआ तो इनको जो टाइम, जैसे टाइम था इनका बारह बजे का इनका टाइम था, तो इनको है ना जैसे इनका टाइम था उस टाइम ड्यूरेशन में ये घुस नहीं पाए, क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट का जब टाइप में टाइपिंग यहाँ पे कैंसिल किया गया था तो लेट वहाँ पे विद्यार्थी घुसे थे, उनको अंदर ले, लेट गए, लेट लिया था, जिसकी वजह से ये कैंसिल हो जाने की वजह से सेकंड शिफ्ट का इनका माइंड प्रेशर आ गया और ये नर्वसनेस हो गए। और ये टाइपिंग जब टाइपिंग कर रहे थे, जो टाइप कर रहे थे ना, वो टाइपिंग में इनका मतलब फोकस नहीं हो पाया, अच्छी तरह से वर्क नहीं कर पाया और इनके जो कीबोर्ड थे वो भी ज़्यादा मतलब हार्ड थे, जो मतलब जल्दी टाइप नहीं हो पा रहे थे। तो इस तरह से यहाँ पे और इनका मनोबल भी नीचे गिर चुका था। इस तरह का जब सेकंड या फर्स्ट शिफ्ट में जब रीटाइप का जैसी परेशानी को सुन के इन्होंने सोचा अब आगे क्या होगा, कैसे क्या होगा, तो इस तरह से इनका जो मनोबल था वो कम होता गया। और जब आप लोग सोचते हो, आप लोग सोच सकते हो कोई भी इंसान हो, कैसा भी इंसान हो, जब अंदर से ये सोच ले, सोच लेता है कि मैं हार चुका हूँ, और सब लोग बोलते हैं मन से हारा हुआ इंसान कभी भी आगे नहीं बढ़ना चाहिए, इसलिए मन से आप लोगों को कभी भी नहीं हारना है। अब इनके जो पॉइंट से क्या शिक्षा मिलती है, यानी कि क्या चीज़ सीख लेनी चाहिए, वो आप लोग ध्यान से सुनो। देखो एक कोई भी हो यहाँ पे उस स्टूडेंट को ध्यान से सुनना चाहिए, कोई भी बंदा हो, कैसा भी बंदा हो यहाँ पे, अगर आप लोगों का यहाँ पे आप लोगों ने लगातार जो स्टूडेंट का जो टाइम पीरियड होता है ना सक्सेस लेने का, वो अब ऐसा नहीं है कि एक साल में आप लोगों की जॉब लग गई, करीबन करीबन ये चार से पाँच साल का दौर होता है जिसमें सरकार भी पीसती है स्टूडेंट को और ऐसे भी स्टूडेंट पिसता जाता है। तो इसमें मैं आप सभी लोगों से बोलना चाहता हूँ, आप लोग जो भी कदम उठाते हो, कुछ भी करते हो, आप लोगों यहाँ पे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके घर पे तो घर पे तो घर पे तो इतनी अच्छी चालीस चालीस स्पीड आ जाएगी, चालीस चालीस डब्ल्यू पी एम की स्पीड आ जाएगी। जब एग्जाम में बैठेंगे तो उनकी एग्जाम में स्पीड बीस, बीस डब्ल्यू पी एम भी नहीं आएगी स्पीड। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसी वजह से है, आप लोगों की प्रैक्टिस तो अच्छी है, पर जो इंटरनल, जो इंटरनल होती है ना चीज़ें, जैसे कि नर्वसनेस और आप लोगों को घबरा जाना, तो ये नर्वसनेस और घबरा जाना पेपर के लेवल को देख के या टाइपिंग टेस्ट के जो पैराग्राफ को देख के घबरा जाना, तो ये जो ये कारण बनते हैं ना, ये आप लोगों की टाइपिंग को स्पीड को कम कर देते हैं। और जब टाइपिंग की स्पीड कम होती है तो आप लोगों की जो स्पीड और भी कम हो जाती है, और जिसकी वजह से आप लोग यहाँ पे कम से कम की स्ट्रोक टाइप करते हो और आप लोग यहाँ पे टाइपिंग में फेल हो जाते हो। जिस तरह से ये स्टूडेंट का कहानी है, इसको आप लोग फुल वीडियो फुल वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हो। तो ये इस स्टूडेंट इस स्टूडेंट के साथ में यही हुआ है। इनको जो टाइपिंग टेस्ट है जो सेकंड शिफ्ट में हुआ था इनका बिगड़ चुका है, जिसकी वजह से ये बोल रहा है कि यहाँ पे हाल तक हालांकि इन्होंने रिजल्ट नहीं देखा, उसके बाद में रिजल्ट देखने के बाद में डिसाइड होगा, पर इन्होंने बोल रहे हैं कि जो तीन साल की मेहनत है, तीन साल की मेहनत है वो दस मिनट में ख़राब हो चुकी। ये तीन साल की मेहनत दस मिनट में ख़राब चुकी, इसका रीज़न ये हो सकता है, ज़्यादातर देखा जाए ना तो नर्वसनेस हो जाना, एग्जाम को लेके हाइपर हो जाना, माइंड प्रेशर कर लेना, घबरा जाना, ये सारी चीज़ें भी कहीं ना कहीं आप लोगों को यहाँ पे पीछे धकेलती है। इसलिए केवल पढ़ाई पढ़ाई नहीं, अंदर से भी ये चीज़ें आप लोगों को इससे भी है ना मुकाबला करने के लिए आत्मविश्वास होना चाहिए खुद के लिए, और हमेशा खुद को ही ज़्यादातर आप पॉजिटिव रखें, ताकि आप लोग यहाँ पे इस तरह से घबराहट होने की वजह से आप लोगों का यहाँ पे आने वाले भविष्य के अंतर्गत कोई भी ऐसा टाइपिंग टेस्ट हो या पेपर हो, कैसा भी हो, आप लोगों को यहाँ पे वो बिगड़े नहीं। तो आइए बात कर लेते हैं आप लोगों के यहाँ पे। अब जो मैंने यहाँ पे आप लोग फुल वीडियो को मैंने लिंक दिया है और आप लोग इसको जाके इस भैया को सपोर्ट भी कर सकते हो। ntpc वा, ntpc वाले स्टूडेंट को मैं लिंक दे दूंगा नीचे। अभी भी क्या हुआ था, मैंने कुछ दिन पहले यहाँ पे आ, कुछ दिन पहले मैंने ये किया था, आप आप लोगों के टाइपिंग में कितने इसी की स्ट्रोक आ रहे हैं, तो जो मैक्सिमम बच्चे निकल के आए थे ना वो 2000 से अधिक वाले निकले थे। ये वाले 2000 से अधिक वाले चौंतीस परसेंट निकले और अट्ठारह अट्ठारह सौ से अठारह से 2000 के बीच में जो की स्ट्रोक टाइप किए थे वो तीस तीस परसेंट निकले, और 1500 से 1800 के बीच में जो की स्ट्रोक टाइप किए थे वो यहाँ पे बाईस परसेंट निकले, और 1500 से कम इनका तो कुछ भी नहीं हो सकता, ये ज़्यादातर मेजोरिटी लोग हैं, ये फेल होंगे। अब यहाँ पर कुछ ऐसे भी बंदे होंगे, अब यहाँ पे कमेंट करके बोलेंगे दो हज़ार से अधिक स्ट्रोक टाइप किए हैं, तो ऐसा भी तो हो सकता है इसने गलती बहुत सारी कर ली हो, ऐसा भी हो सकता है, तो कंफर्म नहीं कह सकते। पर ज़्यादातर जो सेफ है, ये वाली लाइन सेफ है यहाँ पे और ये वाली लाइन सेफ है, इनका बीच में क्या पता, क्योंकि ऐसा कोई नहीं हो सकता जो मतलब पूरी तरह से यहाँ पे सौ प्रतिशत एक्यूरेसी के साथ में वो टाइप करे और पूरे के पूरे उसके जो की स्ट्रोक हैं, जो वर्ड है उसके सही हो जाए। कुछ ना कुछ तो गलती रह जाती है। और आप सब लोगों से मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ, आप लोग खुद देखो अपनी आंखों से, ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने यहाँ पे ट्वीट करके बताया था, यहाँ पे ट्वीट करके क्या बताया था, यहाँ पे ट्वीट करके बताया था, आप लोग आप लोगों को मैं नीचे दिखाता हूँ, ये वाला देखो, ये ट्वीट करके बताया था यहाँ पे। आप लोग इसको ध्यान से पढ़ोगे, सच्चाई को आप लोग ध्यान से पढ़ना। इन्होंने जो लिखा था, क्या लिखा था आप लोग ध्यान से देखो, ये इन्होंने लिखा था, सच यह है कि टाइपिंग परीक्षा मात्र केवल फाइव और टू के लिए ही थी। टाइपिंग परीक्षा की लगभग एक लाख उत्तर पुस्तिका एक लाख उत्तर पुस्तिका की जांच मानवीय तरीके से हो रही है, इसको तो हटाते हैं। एक लाख पुस्तक, एक लाख रेस्पॉन्स शीट है, यानी कि आप लोग देख सकते हो एक लाख रेस्पॉन्स शीट। और वैकेंसी का पिटारा देखें हम तो वैकेंसी आप लोग खुद अपनी आंखों से देख सकते हो। ये तो आप लोगों के यहाँ पे ट्वेल्थ बेस के ऊपर हो गई, ये आप लोगों के ग्रेजुएट के ऊपर हो गए, और अंडर ग्रेजुएट ये ट्वेल्थ बेस के ऊपर आप लोग यहाँ पे देखोगे और नीचे आप लोगों को ग्रेजुएट के लेवल पर देखोगे तो आप लोग क्या पाओगे यहाँ पे इस समय जो टोटल वैकेंसी यहाँ पे ntpc की लगभग लगभग पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार दो सौ सात के समथिंग वैकेंसी है। तो पैंतीस हज़ार मान लेते हैं राउंड फिगर में, अगर आप लोगों की पैंतीस हज़ार जॉब है यहाँ पे तो आप लोग खुद सोचो टाइपिंग की पुस्तक कितनी है, एक लाख। टाइपिंग की पुस्तक कितनी है, एक लाख, यानी एक लाख बच्चों ने यहाँ पे आप लोगों का टाइपिंग टाइपिंग दिया है और वैकेंसी है पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार वैकेंसी है और एक लाख बच्चों ने, एक लाख बच्चों ने यहाँ पे आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट दिया है। तो आप लोग खुद सोचो एक लाख बच्चों में से ये आप लोगों का ये स्टेशन मास्टर और आप लोगों का कमर्शियल अप्रेंटिस और ट्रैफिक असिस्टेंट, जो कि आप लोगों का लेवल सिक्स और लेवल फोर की ये जॉब है। अगर मैं इनको हटाता हूँ यहाँ से छः हज़ार अड़सठ सौ, कितना है अड़सठ सौ, अड़सठ सौ और अट्ठासी, इनको हटाता हूँ मैं यहाँ पे, तो लगभग लगभग मैं यहाँ पे पैंतीस हज़ार में से पैंतीस हज़ार में थर्टी फाइव के वैकेंसी में से मैं सात की वैकेंसी माइनस कर दूंगा। तो आप लोगों के यहाँ पे जो माइनस करूँगा तो लगभग लगभग आप लोगों के यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार वैकेंसी आएगी, ट्वेंटी एट के वैकेंसी आएगी। आप लोग, आप लोग सोचो अट्ठाईस हज़ार वैकेंसी है, एक लाख, एक लाख रेस्पॉन्स शीट है, यानी कि ऑलमोस्ट देखें तो सत्तर परसेंट बच्चे यहाँ पे बाहर होंगे और सत्तर परसेंट बच्चों में से एक बच्चा ये भी है जो इस तरह से बोल रहा है कि मेरे यहाँ पे टाइपिंग ख़राब हुआ है, क्या पता इसका टाइपिंग ख़राब हुआ हो और ये, ये तो सत्तर परसेंट बच्चे बाहर होंगे एक लाख में से। ऑलमोस्ट देखा जाए तो सत्तर हज़ार ऐसे लो, लोग निकलेंगे जो टाइपिंग से बाहर हो जाएंगे। तीस परसेंट ही यहाँ पे वैकेंसी के लिए क्वालिफाई होंगे, क्योंकि वैकेंसी आप लोग देख सकते हो अट्ठाईस ट्वेंटी एट के समथिंग यहाँ पे मैंने वैकेंसी दिखाई और लगभग लगभग सत्तर परसेंट लोग बाहर हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप लोगों का अट्ठाईस हज़ार या यहाँ पे तीस, तीस हज़ार के समथिंग बच्चे रहेंगे जो इस वैकेंसी में फुलफिल किए जाएंगे। आप लोग आप देखो वैकेंसी का रेशो इससे सत्तर हज़ार इस, इसके समथिंग बच्चे बाहर हो जाएंगे और रेलवे ने खुद ने ऑफिशियल ट्वीट करके बताया है कि इतनी रेस्पॉन्स शीट है। तो यहाँ से क्या शिक्षा मिल रही है, यहाँ से हमें ये सीखने को मिल रहा है कि आप लोग यहाँ पे अब जो बच्चे बाहर निकलेंगे उनका भी तो तीन साल का सफ़र है। अब जैसे ये वाला स्टूडेंट ने तो कैसे बोल दिया कि हाँ आराम से ये हुआ है, तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनके यहाँ पे टाइपिंग क्लियर नहीं होगा। देख लेना सत्तर परसेंट ऐसे बच्चे निकल के आएंगे जिनका टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे क्लियर नहीं होगा और उनका नो और उनके मार्क्स भी कम है और उनको नॉन टाइपिंग की पोस्ट नहीं ले पाएंगे, जिसकी वजह से उनको यहाँ से इस वैकेंसी से आउट होना पड़ेगा। जब इस वैकेंसी से आउट होगा तो दुख तो होएगा ही, क्योंकि तीन साल की मेहनत आप लोगों का सी बी टी वन और C, C B T one, C B T one, C B T two और यहाँ पे आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट, तो इस तरह का तीन साल की मेहनत दस मिनट में बेकार हो गई आप लोगों की टाइपिंग टेस्ट की वजह से। आज जब भी तो कहते हैं आप लोग यहाँ पे जो करो ताबड़तोड़ तरीके से करो, अच्छे से करो, ताकि एक बार में ही आप लोगों का रिजल्ट आए। इसलिए आप लोग किसी भी एग्जाम में दो तो आप लोग अपना सौ प्रतिशत दे दो, नहीं तो आप लोग यहाँ पे 50% मत दो, दो तो आप लोग 100% दो, ताकि आप लोगों का यहाँ पे रिजल्ट होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी नजर आए। तो अब आप लोगों से यहाँ पे मैं ये कहता हूँ, कभी भी आप लोगों से यहाँ पे जो ये वाला वीडियो देखा है आप लोगों ने, इनसे ये पता लगता है कि आप लोगों को कभी भी घबराहट नहीं करना चाहिए, कभी भी घबराहट नहीं करनी चाहिए, कभी भी नर्वस नहीं करनी चाहिए। वो सेकंड शिफ्ट की वजह से ये घबरा के और है ना घबरा के हो गए, ये माइंड प्रेशर आ गया है, जो भी आ गया, जिसकी वजह से इनका टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट बिगड़ चुका और तभी ही इनके द्वारा ये वीडियो रिलीज किया गया है। आप चाहो तो फुल वीडियो अपना इनके फुल वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंतर्गत देख सकते हो। तो यहाँ से ये शिक्षा मिल रही है आप लोगों को, यहाँ पे ये सीखने को मिल रहा है, कोई भी हो कैसा भी एग्जाम हो, आप लोगों को यहाँ पे माइंड प्रेशर नहीं करना है, आपने आप धैर्य से काम लेना है, शांत दिमाग से काम लेना है, ताकि कोई भी काम अच्छे से कर पाओ, क्योंकि शांत दिमाग से ही आप लोगों की पढ़ाई होती है और शांत शांत दिमाग से ही आप लोगों को यहाँ पे टाइप टाइपिंग टेस्ट करते हैं तो काफ़ी अच्छी तरीके से स्पीड निकल के आती है। तो ये था आज का वीडियो और इस वीडियो का पर्पज़ यही था, आप लोगों को यहाँ पे कितने सारे बच्चे बाहर आएंगे उनको ये देखना है कि इस बोर्ड से जब इस स्टूडेंट का स्टूडेंट हुआ है, चाहे वो आप लोगों को यहाँ पे जैसे इनका इलाहाबाद से है, अब इलाहाबाद में कट ऑफ इनका काफ़ी ज़्यादा जाता है, इलाहाबाद में कट ऑफ इनका काफ़ी ज़्यादा जाता है, काफ़ी ज़्यादा जाता है इलाहाबाद में। तो इलाहाबाद से जो भी स्टूडेंट है, अब इनका इनका सिलेक्शन नहीं हुआ तो और भी तो स्टूडेंट का वहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, तो क्या करना है आप लोगों को, कमी ढूंढना है अपने अंदर, मेरे मेरे क्या कमी थी जो मैं कट ऑफ को क्वालिफाई नहीं कर पाया और उसे नेक्स्ट एग्जाम में नहीं दोहराना है। ये इनकी इस वीडियो की पर्पज थी। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के अंदर।